साथ, अपने परिवार के साथ सकुशल होंगे और सफलताओं की तरफ बढ़ रहे होंगे। मैं author Sanjay Kaushik का सभी का वेलकम करता हूं अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, मेरा एक वीडियो है मेरे चैनल पे, कैसे करें shyam baba का श्रृंगार। एक्चुअली हमारा ग्रुप है समर्पण ग्रुप। ये shyam baba का हर एकादशी को, आज भी एकादशी है, आज भी हमारा भजन संध्या का प्रोग्राम होगा। तो हर एकादशी को हम भजन संध्या का प्रोग्राम करते थे। shyam baba की जो छवि है वो हम रेंट पे लेकर आते थे किसी भगत से और उसके बाद सुबह वापस कर देते थे। तो उसका जो श्रृंगार करने का जो तरीका था हमें नहीं पता था। गूगल पे हमने सर्च किया, हर जगह हमने सर्च किया, लेकिन आ, कहीं हमें सूटेबल आंसर नहीं मिल रहा था। किसी से पूछा तो उन्होंने कहा दिल्ली से भाई रेडीमेड श्रृंगार आता है इसका, shyam baba जी का रेडीमेड श्रृंगार आता है, वही आकर के लगा के जाते हैं, हमें तो नहीं पता। फिर हमने सोचा कि चलो कुछ ना कुछ तो करते हैं। हमने खुद ही अपने हाथों से बाबा के आशीर्वाद से कोशिश करनी शुरू करी और धीरे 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 करके बाबा का आशीर्वाद इतना मिला कि अब हमें बाबा की छवि को किराए पे लाने की ज़रूरत नहीं है, रेंट पे लाने की ज़रूरत नहीं है। बाबा की भव्य जो छवि है वो हमारे साथ, हमारे पास मौजूद है और वही छवि खाटू श्याम बाबा के दर्शन के लिए भी गई थी और हमारे साथ मौजूद है। अब उसी छवि के साथ हम बाबा का भजन संध्या का प्रोग्राम करते हैं। तो यही वीडियो बनाने का मकसद था, जो मैंने बाबा के श्रृंगार का जो वीडियो बनाया था, उसका वीडियो का वीडियो बनाने का मकसद यही था कि गूगल पे या किसी भी उस पे मौजूद नहीं था ये कि भाई बाबा का श्रृंगार कैसे करें, shyam baba का श्रृंगार कैसे करें। तो मैंने सोचा कि मेरे जैसे, हमारे समर्पण ग्रुप जैसे न जाने कितने भगत ऐसे होंगे जो चाहते होंगे कि बाबा का श्रृंगार अपने हाथों से करें, बाबा की छवि लेके आए, अपने कोई समाज है, कोई गांव है, बाबा की छवि लेकर आए, अपने हाथों से बाबा को सजाएं, तो उसका आनंद ही अलग होता है। भजन और कीर्तन से भी ज़्यादा अधिक आनंद मिलता है बाबा को अपने हाथ से तैयार करने में। जब मैं ये वीडियो बनाया तो आप इस पर देखोगे काफ़ी कुछ भक्तों के कमेंट आए कि भाई ऐसे बाबा का श्रृंगार नहीं करते हैं, ऐसा ओपन में बाबा का श्रृंगार नहीं करते हैं, बाबा का श्रृंगार जब करते हैं तो दिखाते नहीं हैं किसी को। सारी बातें सर माथे में मैं आ, खुद जो मेरा विचार है वो ये है कि जैसे हम गूगल पर सर्च कर रहे थे, पूरे इंडिया में न जाने हमारे जैसे मिडिल क्लास के लोग, हमारे जैसे जो मिडिल क्लास के भगत हैं, जो चाहते हैं कि छोटी मूर्ति हो चाहे बड़ी मूर्ति हो, बाबा की छवि लाई जाए, बाबा का श्रृंगार किया जाए अपने हाथों से, उनको जब मदद मिलती है, जब उनके मैसेज आते हैं तो बड़ा आनंद मिलता है, बहुत सुकून मिलता है कि हमने जो भी, ठीक है एक आध भगत नाराज़ होंगे, लेकिन हज़ारों भगत खुश भी हैं ये देख करके कि बाबा का श्रृंगार ऐसा होता है। और वो लोग एक बार एक दो फ़ोन तो यूपी से मेरे पास आए कि भाई आपने बहुत अच्छा किया, हम तो तड़प रहे थे ये जानने के लिए भाई कैसे श्रृंगार होता है, हम भी छवि ले, आपका जो छवि का स्टैंड है, आपकी जो मूर्ति है, बिल्कुल हूबहू हमने बनवाई है देख करके सेम आपका पैटर्न दिखाया था वेल्डर से और वेल्डर से हमने वो छवि बनवा ली है। तो बहुत अच्छा लगा और हम उसी हिसाब से श्रृंगार करते हैं जैसा आपने दिखाया है और बहुत अच्छा लगता है हमें। तो काफ़ी लोगों के, काफ़ी भक्तों ने, बाबा के जो भगत हैं उन्होंने मैसेज किए हैं इस वीडियो को देखने के बाद। उन सभी को मैं चाहूँगा धन्यवाद बोलना अपने आ, अपने author Sanjay Kaushik अपने चैनल की तरफ से आप सभी को धन्यवाद बोलना चाहेगा। अभी सबसे ऊपर आ रहा है सुमन जी का नाम। जय श्री श्याम सुमन जी, आपने लिखा है बहुत अच्छा श्रृंगार है, बहुत बहुत धन्यवाद। ये है लेट्स गो इनसाइड, जय श्री श्याम, हमारी तरफ से भी जय श्री श्याम भैया। ये है अनिकेत अनिकेत सिंह राठौर, जय श्री shyam baba की। ये अभी एक दो दिन पहले ही इनका मैसेज आया था। कूल्स सैगी 302, जय श्री shyam baba जी। विनीत टेंथ ट्वेंटी फोर, जय Shri Shyam. Gaurav Thakur nine three seven one, इनकी आईडी होगी शायद, जय श्री श्याम। साहिल कुमार, साहिल कुमार जी हैं, जय श्री श्याम साहिल जी। Shyam Ladli twenty four, thank you for this video, जय श्री श्याम, जय जय श्री श्याम जी। आपका तो नाम ही श्याम जी का, श्याम लाडली है तो आप तो धन्य हैं। Vimal Kumar D X two D J, जय श्री श्याम। आनंद शर्मा, जय श्री श्याम। तुषार बंसल, तुषार बंसल जी का आया है, तो Tushar Bansal seven six eight zero, जय श्री श्याम। रोहित परशुराम, जय हो परशुराम जी की, गजब, जय श्री श्याम जी। सुदेश कुमार जी हैं, जय श्री श्याम सुदेश जी। और रतन सिंह, रतन सिंह double nine seven four, जय जय श्री श्याम। सक्सेस नेस्ट, जय श्री श्याम। प्रियांशु शर्मा, जय श्री श्याम भाई जी, जय श्री श्याम भाई। विकास गुप्ता, जय श्री श्याम। यह है धर्म धर्मेंद्र कुशवाहा, धर्मेंद्र कुशवाहा शायद इन्हीं का फ़ोन आया था, जो हमारे यूपी उत्तराखंड से आया था या उत्तर उत्तर प्रदेश से आया था शायद। Thank you. Amrit Singh G H three Q, जय हो shyam baba की, आपका बहुत धन्यवाद भाई जी। तो इस प्रकार बहुत सारे लोगों के, बहुत सारे भक्तों के मैसेज आए हुए हैं। Virendra Kumar, thank you, thanks for video भाई, thanks so much video बनाने के लिए। जब इस तरह के भाइयों के, भक्तों के जब मैसेज आए, फ़ोन आए, तो एक सुकून मिला कि हाँ, जैसे हम तड़प रहे थे ये देखने के लिए कि कैसा श्रृंगार होता है, ऐसे बहुत से भगत हमारी तरह तड़प रहे होंगे। भैया बाबा की तिलक श्रृंगार कैसे करें, भैया जी दरबार सजाने का वीडियो हमें भी चाहिए।
मेरे पास बाबा की छवि है और मैं बहुत दिन से ये हैं जय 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 अग्रवाल जय अग्रवाल सिक्स सेवन फोर ज़ीरो। मेरे पास बाबा की छवि है और मैं बहुत दिन से ऐसा कोई वीडियो ढूंढ रहा था, सो आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय अग्रवाल जी, बहुत बहुत धन्यवाद। बाबा की कृपा आप पर बनी रहे, आपके परिवार पर बनी रहे, आपके कुटुंब पर बनी रहे और ऐसे ही बाबा का नाम रोशन करते रहें, बाबा का नाम फैलाते रहें। रवि रवि किराड भाई साहब, जय श्री shyam baba की छवि किस चीज़ पर रखी जाती है, हमें यह नहीं मालूम। बाबा का श्रृंगार तो हम कर लेते हैं, पर यह नहीं मालूम कि बाबा की छवि किस चीज़ पर रखी जाती है। तो वो तो हमने इसमें दिखा दिया है, स्टैंड, जो स्टैंड, जिस स्टैंड पे रखी जाती है बाबा की छवि, वो तो हमने शुरू से ए, ए टू जेड लिखा है, उसके बारे में बता दिया हमने। एफ डी म्यूजिकल ग्रुप, अब आपको सभी बता देंगे, बता देंगे, आपको सब बता देंगे। F D musical group, Baba Shyam का चीर किस चीज़ पर विराजमान किया जाता है? रवि किराड़ जी ने फिर से क्वेश्चन किया, उसका रिप्लाई हम दे चुके हैं। आरव पंडित, आरव पंडित पी, आरव जी हैं, भैया कहाँ से हो आप? इनका रिप्लाई हम दे चुके हैं। रोहित सैनी, भाई प्लीज़ जाल का पिक सेंड करो। बाबा का श्रृंगार ऐसे नहीं होता है। ये है भाई मोहित अग्रवाल, मोहित अग्रवाल हैं। बाबा का श्रृंगार ऐसे नहीं होता है, माले ऐसे नहीं डाली जाती, बाबा को स्टैंड और विराजमान करके पीताम्बरी पहना करके, इन भाई ने पूरा डिटेल में इन्होंने बहुत बड़ा मैसेज लिखा हुआ है, तो पूरा मैसेज तो पढ़ना उचित नहीं होगा टाइम की वजह से। आप लोग इसको ज़रूर पढ़ें, क्योंकि भाई ने पूरा डिटेलिंग दी है, जैसे ये करते हैं श्रृंगार या जैसे बाबा का श्रृंगार ये करते हैं, उसकी पूरी डिटेल इन्होंने लिखी है और इतनी मेहनत करके बाबा के लिए ही समर्पित हैं भाई भी। इनका नाम एक बार मैं फिर पढ़ूँगा, मोहित अग्रवाल। मोहित अग्रवाल भाई, दिल से बहुत बहुत धन्यवाद कि आपने इतना मतलब इतने शब्दों का भंडार हमारे लिए छोड़ दिया है। इससे मुझे मालूम है कि पूरे देश के, पूरे देश ही नहीं बाहर के लोग भी जो बाबा के लिए समर्पित हैं उनको फ़ायदा मिलेगा। ये है डिश प्राइम, आपके कांटेक्ट नंबर दीजिए सर, वो हम बात कर चुके हैं।
प्रतीक यादव जी हैं, बाबा का श्रृंगार आपने गलत तरीके से किया है, ऐसे नहीं होता। भाई प्रतीक, आपको आपको भी रिप्लाई दे दिया गया है, लेकिन फिर भी मैं अगर आपको कुछ बुरा लगा हो या गलत लगा हो तो उसके लिए क्षमा चाहता हूँ। मेरा मानना तो ये है कि बाबा को भावना से, भावनाओं से श्रृंगार करें, भावना से पूजा करें, बाबा को दिल में बसाए रखें और दूसरों के लिए पूरा समर्पण भाव रखें। और बाकी सभी की सोच और विचार अलग अलग होते हैं। आ, हो सकता है कि मैं कहीं ना कहीं हो सकता है गलत हूँ, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश की है कि बाबा के लिए जो मैं अपनी तरफ से कर सकता था, बाबा के भक्तों के लिए जो कर सकता था वो मैंने किया है। आपको बुरा लगा होगा, धन्य सॉरी उसके लिए। यह है जी इट्स इट्स जीपीयूस, ये जाल कहाँ मिलता है? ये तो मैंने बता दिया है, वेल्डिंग से पूरा इसमें डिटेलिंग दे रखी है वीडियो में। आप वेल्डिंग से, वेल्डर से आप ऐसे बनवा सकते हैं सेम। यह है निगम ब्रोस, कितने फुट का स्टैंड है बाबा का? ढाई तीन फुट का होता है वो वीडियो में हमने बता दिया है पूरा। प्रतीक यादव जी का फिर मैसेज आया है, बाबा का श्रृंगार पट बंद करके होता है, बाबा के श्रृंगार की वीडियो नहीं बनाते बनाई जाती, दूसरों को श्रृंगार करते हुए नहीं दिखाया जाता। ये भाई ने, प्रतीक यादव जी ने बताया है, तो उसका भी हम रिप्लाई दे चुके हैं। काफ़ी लंबी कन्वर्सेशन चली है भाई से, और इनको भी लगा होगा कहीं ना कहीं कि हाँ ऐसा नहीं होता, लेकिन भाई अगर दिखाएंगे नहीं तो हमारे जैसे जो लोग आ, बाबा की छवि लेके आते हैं बाबा का, अब हमारे आसपास, गुड़गांव से हूँ मैं, हमारे आसपास बाबा का जो जागरण है, बाबा की जो भजन संध्या का प्रोग्राम है, हमारे आसपास नहीं होता था। काफ़ी मंदिरों में हमने देखा, इसीलिए हमने बाबा की जोत जलाई है यहाँ पे। हर एकादशी को, शुक्ल पक्ष एकादशी को भजन संध्या का प्रोग्राम होता है, और बाबा की कृपा से हमारा ग्रुप बना है समर्पण के नाम से, यूट्यूब चैनल भी अवेलेबल है। और बाबा की कृपा से बाबा की छवि भी विराजमान है और भव्य दरबार बनता है और भक्तों का हुजूम रहता है एकादशी के दिन। तो ठीक है, तो, आ, सभी भक्त हंड्रेड परसेंट सही नहीं होते, हो सकता है हमारे से भी कुछ ना कुछ गलती रही हो, लेकिन बाबा खुश हैं। हमें इस बात का अंदाज़ा लगता है, इस चीज़ से लगता है कि बाबा की छवि किराए पर लेकर आते थे, भक्तों के लिए भीख सी मांगनी पड़ती थी कि कुछ देखने के लिए आए हमारा प्रोग्राम, और आज बाबा की कृपा से बा, बाबा की छवि मौजूद है, बाबा का भव्य दरबार लगता है और भक्तों का हुजूम होता है पूरा, काफ़ी भीड़ होती है भक्तों की और सभी लोग समर्पित हैं। प्रतीक भाई धन्यवाद, आपने भी काफ़ी समय दिया, बहुत शब्द दिए, काफ़ी कन्वर्सेशन चली हमारी। अनिकेत सिंह राठौर, अनिकेत सिंह राठौर, जय श्री श्याम, जय श्री श्याम भाई।
और रतन सिंह, जय श्री श्याम, जय श्री श्याम रतन सिंह जी। इस प्रकार काफ़ी मैसेज आए और मैं सभी भाइयों का, सभी भक्तों का दिल से आभारी हूँ कि वीडियो देख के अप्रिशिएट भी किया। कुछ भाइयों को थोड़ा सा ऑब्जेक्शन रहा कि बाबा का श्रृंगार ओपन में नहीं किया जाता, लेकिन मेरा सिर्फ यही मानना है कि जैसे हम तड़प रहे थे ऐसे कोई और ना तड़पे। बाबा का झंडा जितना गड़े, जितना नाम फैले बाबा का उतना अच्छा है, क्योंकि आजकल तो पूरा देश ही नहीं पूरा विश्व बाबा के लिए समर्पित है। तो सभी भाइयों को धन्यवाद और सभी भक्तों को धन्यवाद। एक बार फिर से दिल से जय श्री श्याम। आप सभी का दिन मंगलमय हो।